ओम शान्ती आच्छे डिसेंबर 2021 के बाबा के मतुर महावाक्य सुनेंगे मिठे बच्चे दान में दी हुई चीज कभी भी वापस नहीं लेना वापस लेंगे तो आशिर्वात के बदले श्राप मिल जाएगा प्रश्ण है आज की मुरली से कौन सा निश्चे पक्का हो जाए तो किसी भी विरोध का सामना कर सकते है उत्तर अगर निश्चे हो जाए कि हमको भगवान मिला है उसे याद कर हमें विकर्म विनाश करने है विश्व की बाच्शा ही लेनी है तो सब अपोजिशन खत्म हो जाएगा सामना करने की शक्ती आ जाएगी निश्चे की कमी है तो मूझ जाते है फिर ज्यान को छोड़ भक्ती में लग जाते है आज की मुरली से पहले गीत बजा है तुम्हें पाके हमने जहान पा लिया जमीन तो क्या आसमान पा लिया ओम शान्ती यह गीत कौन सुनते हैं बच्चे सुनते हैं वही अर्थ को भी समझते हैं प्रजा भी जो सुनती है वह भी विश्व का मालिक बनती है जैसे भारतवसी सब कहते हैं हमारा भारत वैसे वहां भी यथा राजा रानी तथा प्रजा सब समझते हैं विश्व के मालिक है, जैसे योरोप वासी आए, भारत में योरोप वासी आए, तो वह भी कहते थे, हम हिंदुस्तान के मालिक है, उस समय फिर हिंदुस्तानी नहीं कहेंगे, कि हम हिंदुस्तान के मालिक है, क्यों, वह गुलाम थे, राजाई सारी उन्हों के हाथ में थी फिर हमारा राज्य भाग्य रावर्ण छीना अभी हमको अपना राज्य चाहिए यह पराया राज्य है गाया भी जाता है दूर देश के रहने वाले अब तुम अपना राज्य ले रहे हो तुम कोई के लिए लड़ते नहीं हो इसमें कोई हिंसक लड़ाई की बात नहीं है अपने लिए ही तुम सब कुछ करते हो वह सेना लड़ती है अपने प्रेजिडन्ट वह प्राइम मिनिस्टर के लिए बड़े आदमी तो वह बनते हैं न उनको नशा अच्छा रहता है फिर भी अभी कहते हैं ना भारत हमारा है परन्तो भारतवासियों को यह पता ही नहीं है कि यह कोई हमारा राज्य नहीं है यह रावन का राज्य है जिसमें हम रह रहे हैं राम राज्य में ऐसे नहीं कहेंगे कि यह पराया राज्य है जब राम राज्य में होते हैं, तब ऐसे नहीं कहेंगे कि यह पराया है, अभी भारत पर रावन का पूरा राज्य है, राम का राज्य था, देवताओं का राज्य था, अभी नहीं है, तुम जानते हो, 5000 वर्ष के बाद, हम राज्य ले रहे हैं, किस से? परमात्मा बाप से राम अक्षर कहने से लोग मूझते हैं इसलिए बेहत का बाप कहना ठीक है यह बेहत का बाप है बाप अक्षर बहुत मीठा है बाप ही वर्सा याद दिलाते हैं एक बाप के सिवाई और सब कुछ भूल जाना है हमात्मा ये बाप से वर्सा ले रही है बाप आकर तुमको आत्म अभीमानी बनाते हैं हमात्मा है आत्मा कितनी छोटी महीन है उसमें 84 जन्मों का पाट भरा हुआ है यह मोटी बुद्धी वाले मनुष्य नहीं जानते हैं न समझा सकते हैं बाबा से वर्सा ले रहे हैं कितना सहज है परंतु माया भुला देती है इसी लिए बच्चों को महनत करनी पड़ती है इसमें कोई हत्यार बारुद की बात नहीं है रावन के साथ की लड़ाई में न कोई हत्यार न बारुद की बात है फिर कपड़े बदली कर अपने घर जाते है वैसे तुम्हारी बुद्धी में भी है कि अब नाटक पूरा होने वाला है अब अशरीरी बनकर घर जाना है हम हर पांच अजार वर्ष के बाद पार्ट बजाते है आधा कल्प राज्य करते है आधा कल्प गुलाम बन जाते है बच्चों को कोई जास्ती तकलीफ नहीं देते है बुद्धी में सिर्फ याद रखने चाहिए बुद्धी में सिर्फ बाबा की याद रहने ही चाहिए पुरशार्थ कर जितना हो सके यह भूलना नहीं चाहिए अब नाटक पूरा होता है बाकी थोड़ा समय है हमको जाना है ऐसे ऐसे अपने साथ बाते करते करते तुम पावन बन वापस चले जाएगे हर एक बच्चा जान सकता है कि मैं बाबा को कितना याद करता हूँ बाबा कही ये तो हर एक को अपने आप पता चलता है कि मैं बाबा को कितना याद करता हूँ चाहे कोई चाट लिखे या न लिखे परंतो बुद्धी में तो रहता है न तो सारे दिन में हमने क्या क्या किया जैसे व्यापारी लोग अपने मुरादी संभालते हैं रात्री को यह भी व्यापार है रात्री को सोने के समय जाँच करते है सारे दिन में बाप को कितना याद किया कितनों को बाप का परीचे दिया जो होशार होते हैं उनका धन्दा अच्छा चलता है बुद्दू होगा तो धन्दा भी ऐसे ही चलेगा यह तो अपनी कमाई करनी है बाबा को याद करके अपनी कमाई करनी है बाब सिर्फ कहते हैं मुझे याद करो चक्र को याद करो तो चक्रवर्ती राजा बनेंगे इसमें too much आशाएं नहीं होनी चाहिए गाउं में रहने वालों को आशाएं कम रहती है शाहुकारों को बहुत होती है वो अपनी गरीबी में ही खुश रहते हैं गाउं वाले अपनी गरीबी में ही खुश रहते हैं, रोटला खाने पर हिर जाते हैं, सुखी रोटी खाने की आदत पड़ जाती है, शावकारों में इच्छाएं बहुत होती है, मा बाप को ही तंग कर देते हैं, बाबा अनुभवी है. गरीबों पर रहम भी आता है, गरीब देखेंगे, इतना बड़ा आदमी ग्यान सुनता है, तो हम भी सुने, चित्र तो बाबा ने बहुत बनवाए हैं, कोई कहते हैं हमको सर्विस चाहिए, बाबा कहते हैं, पहले तुम हुश्यार बनो, फिर सर्विस पर जाओ, क्योंकि अब समझाओ, दूसरे तरफ गुरुओं की चक्री चलती है, वो डरा देते हैं, तुम अगर भक्ती नहीं करेंगे, तो तुमको फल कैसे मिलेगा, भक्ती से तो भगवान मिलता है, जब तक इस ग्यान में पक्का हो जाए, पुरा निश्चे हो जाए, कि हमको भगवान मिला है, वो हमको कहते हैं, कि मुझे याद करो, तो विकर्म विनाश हो जाए, जब ये पक्का निश्चे जम जाए, तब ही किस से सामना कर सके, तुम्हारे से ही ओपोजिशन है, बाबा कहे और तो किसी से नहीं है, बक्ती करने वालों से नहीं है, तुम्हारे से ही ओपोजिशन है तुम एक बात कहते वह दूसरी बात कहते दुनिया में बहुत मठ बंध है जहां मनुष्य जाकर कुछ न कुछ सुन कर आते हैं गीता का भी भिन भिन अर्थ सुनाते हैं तो मनुष्य फस पढ़ते हैं सन्यासी कभी ग्रहस्तियों को नहीं कहेंगे कि विकार में नहीं जाओ अगर वह कहें भी कि निर्विकारी बनो फिर क्या होगा एम आपजेक्ट तो कुछ है नहीं उनके पस ये एम आपजेक्ट तो है नहीं कि हमें नर्से नारायन बनना है इसी लिए हमें निर्विकारी बनना है उल्टा रास्ता बताने वाले दुनिया में बहुत है सच्चा रास्ता बताने वाले हैं थोड़े उन पर भी माया का बहुत वार होता है दिल कहेगी कि पवित्र बने, परंत माया बुद्धी को फिराती रहेगी, बहुत खराब ख्यालात लाती रहेगी, माया की लड़ाई है बहुत, चलते चलते तुफान बहुत आते हैं, अगर कोई भी विकार का भूत अंदर होगा, तो दिल को खाता रहेगा कोई को कहेगा क्रोध का दान दो और खुद क्रोध करते रहेंगे तो लोग कहेंगे तुम खुद क्रोध करते रहते हो फिर हमको कैसे कहते हो तो क्रोध को भी छोड़ना ही पड़े क्रोध कोई छिपा कर तो नहीं किया जाता है क्रोध में तो आवाज बहुत होता है आपस में लड़ते हैं एक दो को गाली देते हैं बाबा देखते हैं क्रोध का भूध निकलता ही नहीं है बाबा देखते हैं बच्चों में कई बार क्रोध का भूध निकलता ही नहीं है कोई-कोई यहां सन्मुख बाबा के होते भी क्रोद कर लेते हैं बहुतों में क्रोद का भूत आजाता है ये बहुत खराब है तंग करते हैं बाबा तू फिर प्यार से समझाते हैं अगर नाम बदनाम करेंगे तो फिर पद भी ब्रश्ट कर देंगे यह तो समझाना चाहिए कि तुमने पांच विकार बाबा को दान दिये हैं तो फिर वापस क्यों लेते हो बाबर कहे दान दीवी चीज तो वापस नहीं ले सकते हैं तो इसलिए समझाओ कि तुमने पांच विकार बाबा को दान दिये हैं तो फिर वापस क्यों लेते हो, अगर फिर क्रोध कर लिया, तो ग्रहन छुटेगा नहीं, वह फिर व्रद्धी को पाता है, बाप की आशिरवाद के बदले श्राप मिल जाता है, जो क्रोध करता है, तो बाबा कहे वो अपने आप को श्रापित कर देता है, क्योंकि बाप के साथ धरमराज भी है, यह भी ड्रामा में नूद है, क्रोध करना यह भी पाप है, जिन में पाँच विकार है, उनको पापात्मा कहा जाता है, सत्यूग में है सब पुन्यात्मा, वहां कोई पाप नहीं करते हैं, अभी जन्म जन्मांतर के पापों का बोजा स सिर पर बहुत है, पहले योग बल से कट करना है, माया बड़ी खराब है, लोब बहतों में है, क्रोध भी है, अब बाबा लोब पर आते हैं, लोब बहतों में है, कपड़े का, जूते का, पाई पैसे की बात का भी लोब है, तो जूट बोलते रहते हैं, लोब हमेशा बुलवाता है यह सब लोब की निशानिया है यहां तो सब कुछ मिलता है बाबा के घर में तो सब कुछ मिलता है बाहर में तो घर घर में खिट-खिट लगी हुई है संग भी बहुत खराब है पती ब्रामन तो स्त्री शूद्र स्त्री ब्रामनी तो पती शूद्र घर में ही हन्स और बगुले बहुत खिट-पिट रहती है अपने को शांत रखने की युक्टी रखनी होती है घर बार छोड़ना भी बाबा एलाव नहीं करते है ऐसे बहुत आश्रम है जहां बाल बच्चों सहित जाकर रहते हैं फिर खिट-पिट तो सब जगव होती होगी शांती कहां भी नहीं है सच्ची सच्ची शांती सुख पवित्रता 21 जन्म के लिए तुम बच्चों को अब मिल रही है ऐसी मत और कोई दे ना सके बाबा हम बच्चों को कितनी उंची ते उंची श्रीमत देते हैं कि रहना है गर ग्रहस्त में रहते हुए भी बाबा को याद करना है और विकारों का दान देना है ऐसी मत और कोई दे ना सके जिससे बाबा कहें सच्ची सच्ची शांती सुख पवित्रता 21 जन्म के लिए बच्चों को मिल जाती है बाबा कहते हैं मैं कितना दूर देश से आता हूँ सर्विस करने तुमको भी सर्विस करने है प्रदर्शनी मेले में बहुत नहीं समझ सकते बल गवर्नर ओपनिंग करते हैं परंतु यह थोड़ी बुद्धी में आता है कि इन्हों को परमात्म पढ़ाते हैं ब्रह्मा द्वारत जिससे विश्व का वर्सा मिलता है सिर्फ कहते हैं अच्छा है माताएं अच्छा करतविय कर रही है स्रेष्टाचारी बना रही है बल यह भी लिखते हैं कि मैं मानता हूं कि गीता भगवान ने गाई है यह भी ओपिनियन में लिखे जाते हैं कि मैं मानता हूं कि गीता भगवान ने गाई है लिख दिया परन्तु बुद्धी में थोड़ी बैड़ता है न पुरशार्थ चलता है समझने का तुम्हारी बुद्धी में है किश्य बाबा ब्रह्मा द्वारा कहते हैं कि मुझे या और जो भी आते हैं वो धर्म स्थापक है तुम सब को ये मैसेज सुनाओ कि बाबा स्वर्ग नई दुनिया की स्थापना कर रहे हैं बाबा कहते हैं अगर तुम मुझे याद करेंगे और पवित्र रहेंगे तो तुम भी स्वर्ग के मालिक बन जाएंगे घड़ी घड़ी दंदे धोरी में जाते हैं तो सब कुछ भूल जाता है फिर जो कुछ महावाक्य सुनते हैं वह भी व्यर्थ नहीं जाते हैं बाबा ने जो ग्यान सुनाए वो ग्यान थोड़ा भी सुना तो बाबा कहे वह व्यर्थ नहीं जाते हैं एक एक रत्न कम नहीं है एक रत्न भी स् मालिक बना सकता है इतना बाबा ने गैरी बात कई कि बाबा का एक रतन भी जिसने धारण कर लिया वह भी स्वर्ग का मालिक बना सकता है गाते भी है भारत हमारा बहुत उंच देश है तुम जानते हो हमारा भारत जो स्वर्ग था वह अब नर्क बना है अब फिर बाबा कहते ह मा में कम याद करो तो विकर्म विनाश होंगे प्रजा तो धेर बनती जाती है वृद्धी भी होती रहती है सेंटर्स खुलते ही रहते हैं बाप भी कहते हैं गाउं में जाकर सर्विस करो ऐसे बहुत गाउं है जहां मिलकर क्लास करते हैं फिर बाबा को पत्र लिखते हैं तु ताकि सब मनुष्य देवता बन जाए, कितनी बाबा की उंची रहम की भाबना है, कि सब मनुष्य देवता बन जाए, यहां वाला जो होगा, वह और सत्संगों में नहीं फसेगा, यहां मुख्य बात है पवित्रता की, इस पर ही बाप बच्चों के, स्त्री पुरुष के, पुरुष स्त्री के दुश्मन बन जाते हैं, गवर्मेंट भी कहती है, यह क्या करते, यह क्यों होता है, परन्तु धर्म में इंटर्फियर तो कर नहीं सकती है, स्वराज्य तो स्थापन कर ही लेंगे, पहले जो लड़ाई लगी है, और इसमें रात दिन का फर्क है, पहले जब पार्टिशन के समय जो लड़ाई लगी थी, दूसरा विश्वेद हुआ था, और इसमें जो अंतिम लड़ाई लगे इसमें रात दिन का फर्क है, यह बॉम्स आदी पहले नहीं थे, तुम जानते हो, अमारे राज्य में लड़ाई का नाम निशान भी नहीं होगा, सत्युग त्रेता सुख, द्वापर कल्युग दुख, नई दुनिया और पुरानी दुनिया, दुनिया यह की है, सिर्फ नई और पुरानी बनती है, अब पुरानी दुनिया विनाश हो, नई बनने वाली है, ये पुरानी दुनिया अब कोई काम की नहीं रही है फिर नई दुनिया चाहिए दहली में कितने बार नए महल बने होंगे बाबा कहे, सत्यूग के अंदर नई दहली में इतने नए महल बने होंगे जो आते हैं वो तोड़ फोड़ कर फिर अपना नया बनाते हैं यादगार के लिए जब बड़ी लड़ाई लगेगी तो ये साब तूट फूड़ जाएगा फिर नई दुनिया में नए महल बनाएंगे फिर जितना जो पढ़ेगा उतना उंच पद पाएगा कोई अच्छा पढ़ते हैं कोई कम ये तो चलता रहता है तुम बच्चे ये पक्का याद रखो कि हमने अब 84 जन्म पूरे किये हैं अब हमको घर जाना है ये पुराना शरीर छोड़ हम अपने घर जाए ऐसी पक्की अवस्था हो जाए फिर और क्या चाहिए ऐसी अवस्था में कोई शरीर भी छोड़े तो बहुत उंच कुल में जन्म लेंगे अच्छा मीठे मीठे सिकिलदे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चो को नमस्ते हम सब रुखानी बच्चो की रुखानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया आज की मुर्ली से धाना के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट अपनी कमाई जमा करने के लिए बाप और चक्र को याद करते रहना है माया की चक्री में कभी नहीं आना है तू मच आशाय नहीं रखनी है दूसरी पॉइंट मनुष्य को देवता बनाने के लिए अपने ब्रामन धर्म को बढ़ाना है गाउं गाउं में जाकर सेवा करने है आज का बापतादा का मधुरवर्दान हम बच्चों के प्रती है बार-बार हार खाने के बजाए बलिहार जाने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान विजई भव बार-बार हार खाने के बजाए बलिहार जाने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान विजई भव स्वयम को सदा विजई रतन समझ कर हर संकल्प और कर्म करो तो कभी भी हार हो नहीं सकती मास्टर सर्वशक्ती मान कभी हार नहीं खा सकते यदि बार-बार हार होती है तो धर्मराज की मार खानी पड़ेगी और हार खाने वालों को भविश्य में हार बनाने पड़ेंगे कैसे द्वापर से अनेक मूर्तियों को हार पहनाने पड़ेंगे इसलिए हार खाने के बजाए बलिहार हो जाओ अपने संपुण स्वरुख को धारन करने की प्रतिज्या करो तो विजई बन जाएंगे आज का स्लोगन है कब शब्द कमजोरी सिद्ध करता है इसलिए कब करेंगे नहीं अब करना है बहुत सुन्दर बात बाबा ने कही कब शब्द कमजोरी सिद्ध करता है कई लोग सूचते न अच्छा कब कर लेंगे बाद में कर लेंगे तो कब शब्द कमजोरी सिद्ध करता है इसलिए कब करेंगे नहीं अब करना है अच्छा ओम शाँ